जब social issue की film audience में आती है, so it becomes more controversial, जैसे की careless story की साथ भी हो रहा है, but from the same year, I noticed की there is sense of separate past in Indian audience, अब चाहे वो किसी भी religion से belong करता है, but overall I noticed जो भी controversial film रही है, उन सभी movies को लेकर BJP के एक अच्छा support and reaction रहा, For example, तक कश्मीर पाल को tax-free करना और खुद हमाय प्राम मिनिस्टर का इन मुवीज के उपर लंबा चोड़ा speech देना, these all things clearly showing the positive support of BJP in that film, okay let's talk on their statement and find out why they are deeply engaged with this film, before starting of this video, let us tell you this is my personal opinion on this topic, आपके मुझसे अलग भी हो सकते हैं, which is totally healthy and democratic. आपाता है, उन्होंने दाबा भी किया है, कि ये तेन लड़कियों की कहानी शत्त है, अगर ये थारत पर फिलंबनी है, I support, और हम यही कहेंगे कि सप्तका उजागर होना ही चाहिए. No.1 Statement of Modi According to our Prime Minister, these type of film should be made in India and I think he is right. The Kerala story के लिए उन्होंने अपना positive response दिया and same response Kashmir file के लिए भी दिया था. But why he is giving positive response, what is exact reality? क्या इसके पीछे कोई personal propaganda है या ये सच में जरूरी है? So there is two things जो आपको समझना होगा. First is content of reality and second is content of benefit. ये चीज़े हमारी Prime Minister पर depend करती हैं कि वो इस case को किस तरह लेते हैं? Content of benefit or content of reality. अगर वो reality के base पर काम करते हैं, so he is right and he is doing his duty. पर अगर वो benefit के base पर बात करते हैं, so it is propaganda जो कि एक देश के रिए कापी dangerous हो सकता है. So after watching interview of Prime Minister, वो इस चीज़ को किस एंगा से देख रहे हैं, ये हम नहीं जान सकते. It's totally depend on our Prime Minister. What kind of angle our Prime Minister used to see this film? आप हमें कमेंट सेक्षन में ज़रूर बताएं. आतं की साजी सर्वनी फिल्म, केरला स्टोरी, ये केरला स्टोरी की इन दिनों काफी चर्चा है. कहते हैं, केरला स्टोरी सिरफ एक राज्य में हुए. योगी सर हमेशा से अपने धार्मिक्दा के लिए जाने चाते हैं. And he is doing that. बट ऐसे फिल्म को बार बार टैक्स प्रे करने से problem solve नहीं होते. This is a problem and आज भी चीज़े हो रही है. But doing tax-free is not solution of this problem. उन्होंने कश्मीर फैल को भी tax-free किया था. इस चीज़ को हमारे योगी सर को समझ रहा होंगा. This is very sensitive and important topic. जिस पर अच्छे से काम होना चाहिए. Not like action after ignorance. ये सही direction of working नहीं है. आपको क्या लगता है? I am right or not. Number 3. The statement of बागेश्वर ठाम बाबा. पिसेंट में बागेश्वर बाबा काफी ज़्यादा वारल हो रहे थे. एंड ऐसा भी माना जाता है कि उनकी direct connection God से भी है. Anyway, it's not our topic. अज बागेश्वर बाबा की ज़्यादा तर statement वारल होती है. ऐसे में उन्होंने केरला स्टोरी को एक गंभीर मुद्दा बताते हुए अपने विचार लूगों के सामने रखे हैं. उनकी हिसाब से केरला स्टोरी जैसे मुद्दे देश में आतंगवाद को वढ़ावा देते हैं. चोकि ठीक नहीं है. और ये इस फिल्म के सपोर्ट में भी हैं. इस फिल्म के सपोर्ट दिये हैं. जो कि सेपरेशन को साफ क्लियर करता है. अगर आप एक चीज नोटिस करते हैं. सो जितनी फिल्म कॉंट्रवर्शल होती हैं, वो जादतर फिल्म रिलीजन बेस्ट होती हैं. और इस फिल्म में कुछ पार्टिकुलर रिलीजन को टार्गेट करके उसे गलत बताया जाता है. और उन्हें दोशी धराया जाता है, वो भी इंडा रिख ले. जो कि सही चीज नहीं है. उपर से जब हमारे पॉलिटिशन भी अपने प्रसनल अब्जेक्टिव के निए, किसी ऐसी चीज़ को सपोर्ट करते हैं, जो लोगों में एक दूसरे के लिए नफरत पैदा करते हैं. So this is really a big problem. एंड इस चीज़ को कोई देख नहीं पा रहा. मैंनीन सबी इंटर्व्यूस को इसने दिखाया है, ताकि अब समझ भाए, पिज़े really make you understand. लोगों के पीछ difference होता नहीं किया जाता है, लोग separate हैं नहीं उन्हें किया जाता है, लोग अलग धर में नहीं बटे उन्हें बाटा गया है, सिर्फ अपने एक बहुत ही minor personal objective के लिए, सो मेरी हिसाब से अगर ऐसा ही चलता रहा, सो बहुत चल्द इंडिया में सभी धर्मों के पीछ हमें एक civil war देखने को मिलेगा, जिसमें सिर्फ एक normal person की मौथ होगे. Alright, I hope आप उस समझ भाए होंगे, जो मैं आपको समझाना चाहती थी. It's my personal thought, आपके मुझे सेलफ भी हो सकते हैं, which is healthy and totally democratic. So don't be angry on me, just chill and think. Okay, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक and चैनल को सब्स्राइब करना ना भूले. See you soon in the next video. Bye-bye.